नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। मैं हूं आपका दोस्त ललित कुमार। दोस्तों, आज का वीडियो मैं लेके आया हूं हमारे विद्यार्थियों के लिए। जैसा कि आपको पता है, बोर्ड के एग्ज़ाम होंगे फरवरी और मार्च में, और बाकी सभी विद्यार्थी भी इस वीडियो को देख सकते हैं। तो आज के वीडियो में हम विद्यार्थियों के लिए, स्टूडेंट्स के लिए ये बात करेंगे कि आखिर वो पढ़ाई के साथ-साथ क्या ऐसे छोटे-छोटे उपाय करें जिससे कि उनको उनकी आने वाली परीक्षा में सफलता मिल सके और उनको किसी भी प्रकार की टेंशन ना रहे और उनको उनकी की गई मेहनत का 100% फ़ायदा मिल सके। तो इसी बारे में हम उपाय जानेंगे कि आखिर क्या उपाय करने चाहिए। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले मैं एक बात सभी विद्यार्थियों के लिए बता दूं कि अगर आप एग्ज़ाम में सफल होना चाहते हैं तो सुबह जल्दी उठिए, यानी कि 5 से 6 के बीच में उठ जाइए और 10 से 11 के बीच में सो जाइए। अगर आप सब ये छोटा सा उपाय करते हैं तो आपको आपकी की गई पढ़ाई का अत्यधिक लाभ मिलेगा। ये सबके लिए है, ठीक है, सभी राशि वाले इसे कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं मेष से मीन राशि तक सभी के लिए बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। मेष राशि या मेष लग्न वाले जो विद्यार्थी हैं, स्टूडेंट हैं, आखिर उनको क्या उपाय करना चाहिए। देखिए, जो मेष राशि वाले लोग हैं वो सबसे पहले सूर्य भगवान की पूजा ज़रूर करें, सूर्य को जल चढ़ाएं और एक मंत्र का जाप करें, ओम आदित्याय नमः, ओम आदित्याय नमः। इस मंत्र का वो जाप करें तो उन्हें ज़रूर फायदा मिलेगा। एक उपाय और करें, अपने साथ एक ऑरेंज कलर का रुमाल रखकर ले जाएं, ये आपके लिए परीक्षा में लकी रहेगा और इसे अभी से ही रखना शुरू कर दें तो आप इसे आदत बना सकते हैं। अब बात करते हैं वृष राशि की। तो जो वृष राशि के विद्यार्थी हैं, स्टूडेंट्स हैं, वो क्या करें, गाय को बुधवार को हरा चारा खिलाएं। एक मंत्र का जाप करें, ओम बुम बुधाय नमः, ओम बुम बुधाय नमः, और एक हरे रंग का रुमाल हमेशा अपने साथ रखें। अब बात करेंगे हम मिथुन राशि की या मिथुन लग्न वाले विद्यार्थियों की। इनको क्या करना है, अपने जीवन में आप एक रूल बना लीजिए, लेडीज़ की इज्जत ज़रूर करें, महिलाओं की इज्जत ज़रूर करें, चाहे वो आपकी माता है, बहन है, कोई साथ पढ़ने वाले स्टूडेंट है या कोई भी है। लेडीज़ के रूप में, महिलाओं के रूप में आपके जीवन में जो भी हैं उनका आप सम्मान करें तो ही आपको आपकी शिक्षा का लाभ मिलेगा। और एक मंत्र का आप जाप करें, ओम शुंग शुक्राय नमः, ओम शुंग शुक्राय नमः, और साथ में लक्ष्मी पूजन करें और अपने साथ हमेशा एक सफ़ेद रुमाल रखें, रेशमी सफ़ेद रुमाल रखें तो आपको ज़रूर फ़ायदा मिलेगा। अब बात करते हैं हम कर्क राशि या कर्क लगन वाले लोगों की।
देखिए, आप क्या करें, आप मंगलवार के दिन चमेली के तेल में सिंदूर मिला के हनुमान जी को चढ़ाएँ और एक मंत्र का जाप करें, ओम अंग अंगारकाय नमः, ओम अंग अंगारकाय नमः, और एक लाल रंग का रुमाल हमेशा अपने साथ रखें। अब बात करेंगे हम सिंह राशि या सिंह लग्न वाले विद्यार्थियों की, स्टूडेंट्स की। आपको क्या करना है, आप जिस मंत्र का जाप करेंगे वो है ओम नमो भगवते वासुदेवाय। इस मंत्र का कम से कम 108 बार जाप करें और हो सके तो थर्सडे का फास्ट रखें, वीरवार का उपवास करें और केले के पेड़ का बृहस्पतिवार वाले दिन पूजन करें और अपने साथ एक पीले रंग का रुमाल अवश्य ही रखें। अब बात करेंगे हम कन्या राशि वाले जातकों की। आप पश्चिम दिशा की तरफ मुंह करके डेली एक मंत्र का जाप करें, ओम शं शनिश्चराय नमः, ओम शं शनिश्चराय नमः। इस मंत्र का रोज 108 बार जाप करें और शनिवार वाले दिन पीपल के पेड़ के नीचे जाके सरसों के तेल का एक चारमुखी दीपक जलाएं और अपने साथ एक पर्पल रंग का रुमाल रखें। इसके बाद हम बात करेंगे तुला राशि के जातकों की। आपको क्या करना है, आप शनिवार को पीपल के पेड़ के नीचे सरसों के तेल का एक चारमुखी दीपक जलाएं और पश्चिम दिशा की तरफ मुंह करके इस मंत्र का जाप करें, ओम शं शनिश्चराय नमः, ओम शं शनिश्चराय नमः। इस मंत्र का कम से कम 108 बार जाप करें तो आपको ज़रूर फायदा मिलेगा। और अपने साथ एक पर्पल कलर का या एक पिंक कलर का रुमाल आप रख सकते हैं, इससे आपको अवश्य ही फायदा देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं हम वृश्चिक राशि वृश्चिक राशि के जातकों की कि आखिर उन्हें क्या करना चाहिए। आप जब भी या अभी से अपने साथ एक पीले रंग का रुमाल रखें, हल्दी का अपने माथे पर तिलक करें, दोनों भौं के बीच में मध्य में हल्दी का तिलक करें और एक मंत्र का जाप करें, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय। इस मंत्र का कम से कम 108 बार जाप करें। अब बात करेंगे हम धनु राशि के जातकों की। धनु राशि वाले जातकों को हनुमान जी को चोला चढ़ाना है। चमेली के तेल में सिंदूर मिलाकर उनको चोला चढ़ाएं और एक मंत्र का जाप करें, ओम हंग हनुमते नमः, ओम हंग हनुमते नमः। इस मंत्र का कम से कम 108 बार जाप करें और एक लाल रंग का रुमाल अपने साथ हमेशा रखें। इसके बाद हम बात करते हैं मकर राशि के जातकों की, मकर राशि के विद्यार्थियों की कि आखिर उन्हें क्या करना चाहिए। देखिए, आपको एक तो लक्ष्मी पूजन जरूर करना है। महिलाएं आपकी ज़िंदगी में चाहे किसी भी रूप में हैं, चाहे वो आपकी माता है, बहन है, आपके साथ करने वाली कोई कोलीग है, आपकी धर्मपत्नी है, किसी भी रूप में आपके जीवन में महिला है, उसकी इज्जत आप ज़रूर करें, उसका मान उनको मान सम्मान दें, तभी आपको आपकी द्वारा की गई शिक्षा का पूर्ण लाभ मिलेगा। ठीक है, ओम शुंग शुक्राय नमः मंत्र का 108 बार जाप करें और एक सफ़ेद रुमाल अपने साथ हमेशा रखें। अब बात करेंगे हम कुंभ कुंभ राशि वाले विद्यार्थियों की कि आखिर उन्हें क्या करना चाहिए। देखिए, आप क्या करिए, हनुमान जी को लड्डू चढ़ाइए हर बुधवार को। गाय को आप हरा चारा खिला सकते हैं हर बुधवार को। और एक मंत्र का 108 बार जाप करें, ओम बुम बुधाय नमः, ओम बुम बुधाय नमः, इस मंत्र का 108 बार जाप करें और एक हरे रंग का रुमाल अपने साथ हमेशा रखें। लास्ट में हम बात करेंगे मीन राशि के जातकों की कि आखिर उन्हें क्या उपाय करना चाहिए शिक्षा का पूर्ण लाभ पाने के लिए। तो आपको क्या करना है, ओम नमः शिवाय ओम, ओम नमः शिवाय ओम, इस मंत्र का कम से कम 108 बार रोज जाप करें। शिवजी का पूजन आपको ज़रूर करना है और कम से कम कम से कम एक दिन में 24 घंटे में अपनी माता को अपने हाथ से एक गिलास पानी ज़रूर पिलाएं। अपनी माता का अपनी माता का मान सम्मान करें। जब भी एग्ज़ाम देने जाएं या किसी भी इम्पोर्टेंट काम से जाएं तो उनका आशीर्वाद लेकर ज़रूर जाएं, उनके पैर छूकर आप ज़रूर जाएं तो आपको आपकी शिक्षा का लाभ मिलेगा। घर से आप आ, जाते समय दूध पीकर निकल सकते हैं, इससे भी आपको लाभ मिलेगा। तो दोस्तों, आज हमने बात करी आने वाली आगामी परीक्षा के लिए, आने वाले एग्ज़ाम्स के लिए विद्यार्थियों को क्या उपाय करने चाहिए। आप पूरी श्रद्धा से इन उपायों को करिए, आपको निश्चित तौर पर लाभ मिलेगा। तो दोस्तों, ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो इसे अपने दोस्तों रिश्तेदारों तक शेयर कीजिए ताकि वो फ्री में इस वीडियो का लाभ उठा सकें। तो चलिए दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। इसी के साथ मैं आपसे विदा लेना चाहूँगा। नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम।